तो फाइनली प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना का फॉर्म आप सभी से आपके ऑफिस से मांगा जा रहा होगा, या फिर कई सेविकाओं की ट्रेनिंग हो चुकी है तो सेविकाएं अपने यूजर आईडी पासवर्ड से फॉर्म को भर रही होंगी। लेकिन फॉर्म फिल करने समय सबसे बड़ी समस्या ये आ रही है और इसके संबंध में लगातार कमेंट भी आप लोगों के आ रहे हैं कि RCH ID क्या है, MCP card कहाँ से मिलेगा, MCP number कहाँ से मिलेगा। तो फाइनली इसके संबंध में सिर्फ और सिर्फ PMMVY के लिए शिक्षा स्वास्थ्य विभाग और ICDS विभाग के अधिकारियों ने कल यानी कि 7 अगस्त को मीटिंग की है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की है, उसमें इस संबंध में निर्देश आया हुआ है। साथ में 10 अगस्त 2023 तक का विशेष लक्ष्य जो है उसको पूरा करने के लिए और सत्यापन करने के लिए भी निर्देश इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में अधिकारियों ने दिया हुआ है। चलिए आगे हम आपको पूरे डिटेल के साथ खबर दिखाते हैं, लेटर दिखा देते हैं। आपको वीडियो पसंद आएगी, आप वीडियो को लाइक करके जाइएगा।
तो फाइनली PMMVY यानी प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना का फॉर्म भरने के संबंध में RCH ID, MCP card, MCP number क्या होता है, कहाँ क्या भरना है, बहुत सारा कन्फ्यूजन आ रहा था और बहुत सारे लोगों ने सारा काम कर लिया था, लेकिन उनको RCH ID या RCH number नहीं मिल पा रहा था, इस कारण फॉर्म पूरा नहीं हो पा रहा था। इसके संबंध में ये सारी समस्या से ICDS विभाग के अधिकारी अवगत है और उसके संबंध में उन्होंने कल मीटिंग की। इसका ऑफिशियल लेटर आप लोग देख पा रहे हैं, बिहार सरकार ICDS निदेशालय की ओर से जारी किया गया है। इसकी संचिका संख्या है 4345। लेटर जो है वह 7 अगस्त 2023 को जारी किया गया है। जारी करने वाले हैं ICDS के निदेशालय के सहायक निदेशक जो PMMVY के विभाग के हैं और सभी जिलों के DPO को ये लेटर जारी किया गया है। अब देखिए यहाँ पर पत्र का जो विषय था वो क्या था, बहुत ही ज़रूरी जानकारी आपके लिए यहाँ पर निकल के सामने आ रही है। विषय में लिखा गया कि प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना यानी PMMVY के अंतर्गत दिनांक 7 अगस्त 2023 यानी कल भारत सरकार द्वारा आयोजित VC में दिए गए निर्देश के संबंध में, यानी कल 7 अगस्त को अधिकारियों ने PMMVY के संबंध में स्पेशल एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की, एक ऑनलाइन मीटिंग की। उसके संबंध में क्या निर्देश है ध्यान से सुनिएगा। लिखा गया, महाशय उपयुक्त विषय के संबंध में कहना है कि दिनांक 7 अगस्त 2023 को अपर सचिव महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार की अध्यक्षता में आयोजित बैठक VC में आवेदन प्रविष्टि के दौरान, यानी आवेदन भरने के दौरान क्या समस्या आ रही है, VC में ये जो चीज़ें डिस्कस की गई है। MCTS या RCH ID से संबंधित आ रही समस्या के संबंध में स्पष्ट किया गया है कि MCP card से संबंधित विवरणों में MCTS number या RCH number या MCP card number की प्रविष्टि कर आवेदन की प्रक्रिया की जा सकती है। कहने का मतलब है कि जो MCP card आपको ANM बनाकर देती है गर्भवती महिलाओं को या फिर इनकी डिलीवरी होती है, उस MCP card में से RCH number या फिर MCTS number या MCP card number को प्रविष्टि कर यानी उसको भर करके भी आवेदन आगे प्रोसेस किया जा सकता है। क्योंकि बहुत सारे लोगों का बिहार से कमेंट है कि RCH number नहीं मिला, तो अगर MCP card number है या फिर MCTS number है, तीनों में से कोई नंबर है, आप भर करके आवेदन की प्रक्रिया आगे बढ़ा सकते हैं। ये PMMVY के लिए राहत की बात है। साथ ही देखिए टारगेट दिया गया है कि अतः आपको निर्देश दिया जाता है कि दिनांक 10 अगस्त 2023 तक लक्ष्य की प्राप्ति कर लाभार्थी वर्ग के पंजीकृत आवेदनों के सत्यापन एवं अप्रूवल में तीव्रता लाना सुनिश्चित करें ताकि भारत सरकार द्वारा दिए गए लक्ष्यों को प्राप्त किया जा सके। ये मीटिंग भारत सरकार के महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अपर सचिव की अध्यक्षता में की गई थी। यहाँ पर आपको ICD director का सिग्नेचर डेट देखने को मिल जा रहा है। कहने का मतलब है कि आने वाला 2 दिनों में 10 अगस्त तक टारगेट पूरा करना है पूरे भारत में कि कितने फॉर्म जमा होना चाहिए, पैसा पास होना चाहिए और RCH ID, MCTS number, RCH number के बारे में नीचे मैंने डिटेल में आपको बता दिया। इसके बाद भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको जानकारी मिल रही होगी। फिलहाल इस छोटी सी वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।